Neymar ब्राजील के फुटबॉल स्टार, फ्रांस के क्लब Paris Saint-Germain से खेलने वाले Neymar के दुनिया भर में करोड़ों फैंस हैं। मैदान पर अपने बेहतरीन ड्रिबल्स और मूव से वो दर्शकों का खूब मनोरंजन करते हैं। काफी हद तक उन्हें क्रिस्टियानो रोनाल्डो और लियोनेल मेसी के बाद दुनिया का सबसे बेहतरीन फुटबॉलर भी माना जाता है। लेकिन ये स्टार फुटबॉलर अब बड़ी मुश्किल में घिरता नजर आ रहा है। करियर के शुरुआती दौर में ब्राजील के फुटबॉल क्लब सैंटोस के लिए खेलने वाले Neymar साल 2013 में स्पेन के फुटबॉल क्लब बार्सिलोना से जुड़े थे, जहां उन्होंने काफी सफलता और दुनिया के सबसे बेहतरीन फुटबॉलर के तौर पर पहचान भी बनाई। लेकिन इसी ट्रांसफर को लेकर Neymar, उनके पिता Neymar Santos junior, football club Barcelona, उनके तत्कालीन प्रेसिडेंट सेंद्रो रोसेल और Brazilian football club सैंटोस सभी के सामने मुश्किलें खड़ी हो गई हैं। इन सभी को कोर्ट में घसीटने का काम किया है ब्राजील के इन्वेस्टमेंट ग्रुप DIS ने। मामला साल 2013 का है, जब Neymar को फुटबॉल क्लब बार्सिलोना ने सैंटोस से खरीदा था। गड़बड़ी यहीं से शुरू हुई। DIS का आरोप है कि बार्सिलोना ने Neymar को खरीदने के लिए सैंटोस को जो पैसे दिए थे उसके सही आंकड़े DIS को नहीं बताए गए। अब भला इन्वेस्टमेंट ग्रुप का Neymar से क्या लेना देना? तो बता दें कि इन्वेस्टमेंट ग्रुप DIS के पास Neymar के ट्रांसफर का 40% राइट था। मतलब Neymar को सैंटोस जितने भी पैसे में बेचता उसका 40% DIS को मिलना चाहिए था। अब DIS का आरोप है कि सैंटोस और बार्सिलोना ने ट्रांसफर में हेरफेर किया। फुटबॉलर को लेकर जिस ट्रांसफर फीस की बात की गई वो वास्तविक फीस से कहीं कम करके दिखाई गई, यानी DIS को जितने पैसे मिलने चाहिए थे उससे कम मिले। ब्राजीलियन क्लब ने फुटबॉलर के बार्सिलोना में ट्रांसफर के लिए आधिकारिक तौर पर 17.1 मिलियन यूरो हासिल किए थे, लेकिन DIS के वकीलों के मुताबिक स्पेनिश क्लब द्वारा भुगतान की गई राशि 25.1 मिलियन यूरो थी। इसके मुताबिक DIS को 3.2 मिलियन यूरो और मिलने चाहिए थे। वकील के मुताबिक फुटबॉल क्लब बार्सिलोना ने दोनों क्लब के बीच फ्रेंडली मुकाबलों और निकट भविष्य में और खिलाड़ियों को साइन करने की बात कह पैसे के पेमेंट में हेरफेर कर दी, जिसमें तत्कालीन प्रेसिडेंट सेंद्रो रोसेल का सबसे बड़ा हाथ था और इसमें उनका साथ Neymar के एजेंट के रूप में काम करने वाले Neymar के पिता ने दिया। इस मामले की अंतिम सुनवाई 17 अक्टूबर को होगी। इस मामले की अंतिम सुनवाई 17 अक्टूबर को होगी, जहां कतर में फीफा विश्व कप 2022 शुरू होने से एक महीने पहले Neymar भ्रष्टाचार के मामले में कोर्ट के सामने पेश होंगे। Neymar अगर इस मामले में दोषी पाए जाते हैं तो उन्हें 2 साल की जेल की सजा और 10 मिलियन यूरो का जुर्माना देना पड़ सकता है, जबकि बार्सिलोना के तत्कालीन प्रेसिडेंट सेंद्रो रोसेल को 5 साल की सजा के साथ 10 मिलियन यूरो का जुर्माना भी देना पड़ सकता है। हालांकि DIS चाहता है कि Neymar को इस मामले में 5 साल की सजा मिले। इस वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो के लिए स्क्रिप्टिंग की है रविराज ने, इस वीडियो को शूट किया है जतिन ने और मैं हूं गरिमा। स्पोर्ट्स से जुड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए Lallantop Sports. शुक्रिया।